दोस्तों नमस्कार, बहुत सारी दुविदा जब हम लिवर्टोनिक की बात करते हैं, वजन बढ़ाने की बात करते हैं, बखरियों की भूख बढ़ाने की बात करते हैं, तो बहुत सारी दुविदा रहती है कि हम उनको कौन सा लिवर्टोनिक दें, तो दो लिवर्टोनिक आप लोगों के जो कमेंट्स आते हैं बहुत शांदार आते हैं और मुझे बड़ा मज़ा आता है उन पर वीडियो बनाने में तो अक्सर भाई पूछ रहे थे कि हम ब्रोटोन का इस्तेमाल कब करें और लिवर टॉनिक में लिव 52 का इस्तेमाल कब करें दोनों में से बैस्ट क वाले हैं उनको बढ़ाने वाले हैं तो यह दोनों सैम है ठीक है लेकिन आप यहां पर इनके इस्तेमाल को अगर बारी की से समझें तो जहां पर हमें भूख बढ़ाने के साथ-साथ वजन बढ़ाना है यानि कम खा रहा है कम खा रही है तो भूख बढ़ाने के साथ-साथ बढ़ाना है तो लेवर टॉनिक दीजिए, और आपको वजन बढ़ाना है भूख अच्छा खारा पिरा है तो वजन बढ़ाना है और लेवर को stimulate करना है तो आप बरोटॉन दीजिए, बाके ये गौण फरक है, दोनों अच्छे काम करेंगे, लीवर टॉनिक as a lever tonic दोनों बड़िया काम करते हैं आप दोनों में से कोई सा भी use कर सकते हैं यानि कोई भी बड़ा बड़ी वाला मामला यहां है ही नहीं कौन सा best है वही best है जो आपके area में easily मिल रहा है ठीक है अब आपके या proton easily मिल रहा है ली 52 मिली नहीं रहा तो आपके लिए best कोन सा हो गया ब्रोटोन हो गया यानि कि अगर ली 52 easily मिल रहा है तो ली 52 हो गया rate wise भी दोनों में कोई फरक है नहीं और दोनों ही बहुत ही शांदार है लेकिन ली 52 पूर्ण रोप से एक आयरुविदिक फोर्मूला है तो भाई ये थोड़ा सा better काम करता है बाकि ब्रोटोन में भी कोई कमी नहीं है आप कोई साभी इस्तेमाल करें लेकिन लीवर्टोनिक जरूर दें ताकि उसका वजन बढ़ सके भूग बढ़ सके जो भी खारी पी रही है बकरियां वो उनके सरीर को लग सके तो लीवर्टोनिक देना है मस्ट देना है लेकिन भाई जो हमेशा दे रहे हैं प्लीज रुकिए आप लीवर्टोनिक को 10-15 दिन से ज़्यादा लगातार मत दीजिए यानि महीने में 10 दिन अगर इन इमरजेंशी है तो आप 15 दिन दीजिए इससे ज़्यादा लीवर्टोनिक को आप मत दीजिए तो बहुत ही बढ़िया रहेगा